Aamna samna media में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज हमारे साथ में ऐसी शख्सियत मौजूद है जो कि डॉक्टर हैं और डॉक्टर के साथ साथ जो है वो एक playback singer भी हैं, जिन्होंने अब तक ना जाने बहुत सारे स्टेज शो किए हैं और बहुत अच्छा गाते हैं। हम उन्हीं से जानेंगे वो किसकी आवाज़ को पसंद करते हैं, किस आवाज़ में गाते हैं। आपसे बात हम उनसे बात करेंगे और उनसे जानना चाहेंगे कि आखिर एक डॉक्टर होने के बावजूद, क्योंकि डॉक्टर की खिदमत खल्क का एक पेशा है, इंसानियत का पेशा है, उन्हें ये गाने का शौक़ पैदा कैसे पैदा हुआ, आइए हम जानते हैं उनसे। डॉक्टर Himanshu Trivedi जी, आपका स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत आपका।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आपका पेशा, जिस तरह से मैंने कहा नाज़रीन से, अपने दर्शकों से, कि एक इंसानियत का पेशा है और खिदमत खल्क है एक तरह से ना, तो ये इस गाने का शौक़ कैसे पैदा हो गया आपको, कहाँ से?
एक्चुअली जो गाने का शौक़ है वो मेरा बचपन से ही रहा है।
हम्म
मैं जब फोर्थ स्टैंडर्ड में था तभी मैंने गाने की शुरुआत की और तब से लेके आज तक गा रहा हूँ।
जी जी
और आ, मेरा पहला जो गाना था लाइफ का वो खई के पान बनारस वाला था, जिससे मुझे बहुत आ, नाम मिला।
अच्छा।
गांव-गांव मतलब क्लासरूम में, गांव में जहाँ भी जाता था ये गाने से मैं बहुत फेमस होते जा रहा था।
हम्म अच्छा।
तो मैं बचपन से किशोर कुमार और अमिताभ बच्चन का बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ, क्योंकि उनके गाने गा गा के ही मैं बड़ा हुआ हूँ और अभी भी उनके गाने गा रहा हूँ।
अच्छा। जी। वाह। किशोर कुमार जी का आपको कौन सा गाना पसंद है?
किशोर कुमार जी का जो मुझे सबसे ज़्यादा गाना पसंद है, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन किशोर कुमार जी का एक गाना है हमें तुमसे प्यार कितना, क्योंकि ये गाना उनका भी पसंदीदा गाना था।
ऐसे तो सभी गाने बहुत अच्छे हैं, हिट है। अच्छा। अच्छा।
अगर वो छः घंटा सोते थे तो अठारह गाना घंटा ये गाना घर पे ही गाया करते थे। लीना चंदर को देख देख के गाना गाया करते थे।
अच्छा।
तो ये गाना उनका खुद का पसंदीदा गाना था, मेरा भी पसंदीदा गाना वही है, हमें तुमसे प्यार कितना।
जी।
अमिताभ का कोई मूवी छोड़ा नहीं है और किशोर कुमार के गाने बचपन से गा रहा हूँ।
वाह।
फ़र्क सिर्फ एक दिन का है हम दोनों के बीच में।
हम्म
उनका फोर्थ अगस्त बर्थडे है, मेरा थर्ड अगस्त को बर्थडे है।
ओहो, क्या बात है, वाह।
वो नाइनटीन ट्वेंटी नाइन है, मैं नाइनटीन सेवेंटी हूँ।
अच्छा।
इस तरह से।
डॉक्टर हिमांशु जी, ये बताइए हमारे दर्शकों को, अब तक आपने कितने स्टेज शो किए हैं, क्या कहाँ कहाँ किए?
कम से कम मैंने पाँच सौ से ज़्यादा स्टेज शो किए होंगे और ये स्टेज शो मैंने ऑल ओवर महाराष्ट्र किए और मैंने कर्नाटक में, गोवा में भी कुछ शोज़ किए।
अच्छा। हम्म
जब मैं बेलगाम में स्टडी करता था तभी मेरे वहाँ पे शोज़ हुआ करते थे और उसके बाद आके मैंने बॉम्बे में सब शोज़ किए।
हम्म जी।
तो more than fifty concert shows हो गए मेरे, लेकिन बाकी के छोटे मोटे सब पकड़ के कुछ पाँच सौ से ज़्यादा मेरे शो हो गए हैं इस प्रकार से।
हम्म वाह।
और हमारा रिहर्सल रेगुलर होते रहता है।
अच्छा।
तो ये वक्त निकाल पाते हैं आप पेशेंट्स के साथ में, पेशेंट को देखना, मरीजों को देखना, उसके बाद में ये गाने की लिए रिहर्सल वगैरह का वक्त निकाल पाते हैं, कैसे निकालते हैं?
हाँ, वो मैं अपना टाइम एडजस्ट कर लेता हूँ। बोलते हैं ना, जहाँ चाहे वहाँ रहा है, तो अपना टाइम मैं निकाल लेता हूँ।
अच्छा। हम्म।
और मैं चाहता हूँ कि आ, हर वो हर वो शख्स जिसको स्ट्रेस है यानी टेंशन है, वो हर शख्स गाना गाए या तो गाना सुने, ताकि उसका वो टेंशन दूर हो जाए।
हम्म।
तो उसको दवाई नहीं खाना पड़े, गाने से ही टेंशन दूर हो जाए,
वाह, क्या बात है। यानी दवा से कम और गाने से इलाज हो जाए उसका।
इलाज हो जाए। राइट राइट।
इसमें तो आपका नुकसान है फिर।
<laughs> वो चलेगा, लेकिन दवाई से अच्छा अगर गा के अगर अच्छा होता है तो वो बहुत अच्छी बात है।
खुशी की बात है ना।
<laughs> खुशी की बात है।
हम्म। डॉक्टर Himanshu Trivedi जी, आपने सुना है कि कुछ फिल्मों में भी गाने गाए, प्लेबैक किया है, कौन कौन सी फिल्में हैं?
हाँ हाँ, एक जालानी प्रोडक्शन में मैंने गाया है, वो आइटम सॉन्ग है। और उसके बाद मैंने अभी एक ब्लैक नाइट मूवी में गाया है, जिसमें एक गोस्ट होता है जो सबका मर्डर करते करते वो गाना गाता है। तो पूरी फिल्म में मेरा वो गाना चलेगा।
जी।
आप जब ये मूवी रिलीज़ होगा तब वो गाना आप देख देख पाएंगे।
अच्छा। जी।
और मैंने कुछ गाने यूट्यूब के लिए रिकॉर्ड किए हैं जो मैंने खुद कंपोज किए हैं, तो वो मैं आपको।
अच्छा। वाह। तो हमारी ईश्वर से दुआ है कि पहले तो आपकी फिल्मों के जो गाने हिट हो, जो आपने रिकॉर्ड किए गाने, और जाहिर सी बात है हमने भी आपकी आवाज़ सुनी है, बहुत खूबसूरत आवाज़ है, बहुत अच्छा गाते हैं आप और अच्छा परफॉर्म परफॉर्म करते हैं आप।
राइट, thank you.
जो स्टेज पर हमने आपको देखा है कि गाने से तो पूरा इन्वॉल्वमेंट रहता है आपका, तो ये बहुत बड़ी बात है क्या।
राइट,
तो आपने जैसे बताया कि यूट्यूब के लिए आपने गाने तैयार किए हैं, कौन सा गाना है, एक गाना सुनाइए हमारे दर्शकों को।
ठीक है। <clears throat> दो गाने थे, एक गोवन बीट्स पे मैंने गाना बनाया था जो बहुत पहले बचपन में हम लोग गाते थे।
जी। हम्म।
उसके बाद मैंने और एक गाना बनाया जिसको हम लोग रॉक सॉन्ग कह सकते हैं।
अच्छा।
तो वो एक गाना ऐसा था जो आज के ज़माने के मुताबिक मेरा गाना है।
कंपोज भी आपने किया उसको?
हाँ, कंपोज भी मैंने किया है।
हम्म।
मेरा साथ दिया था संदीप कुमरोट करके, जिनके स्टूडियो में मैंने रिकॉर्ड किया लोखंडवाला कॉम्प्लेक्स में।
अच्छा। ठीक। अच्छा।
तो ये गाना कुछ ऐसा था। इस दुआ की रोशनी से अक्सर तुम्हें देखा है, हर लम्हा यूं तुम्हारा इंतज़ार किया है। मेरी चाहत पे थोड़ा सा एतबार करना तुम, मुझे तन्हा छोड़ के कभी दूर न जाना तुम, कहीं और न जाना तुम, कहीं और न जाना तुम, कहीं और न जाना तुम।
वाह, क्या बात है, बहुत खूब।
ये मेरा कंपोजिशन था। और इसको बहुत लोगों ने लाइक भी किया। और ये मेरा गाना ऑलरेडी यूट्यूब पे है।
वाह।
और एक गोवन बीट्स पे मैंने गाना बनाया था, जो कि हम लोग कभी भी पिकनिक में जाते तो वो गाना हम लोग गा सकते हैं।
दर्शकों को वो भी सुना दीजिए, बड़ा मजा आ जाएगा।
ठीक है, ला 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 ला। मेरी डैड की है मोटर गाड़ी, मेरे मोम की है फुलवाड़ी, मेरे अंकल चलाए घोड़ा गाड़ी, तो रह गयो हूँ कुवारो। ला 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 ला। ये मेरा गाना, दोनों गाने आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, आप लाइक भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.
क्या किस नाम से है आपका यूट्यूब चैनल?
ये मेरा यूट्यूब डॉक्टर Himanshu Trivedi आप टाइप करेंगे तो आ जाएंगे मेरे गाने सब।
हिमांशु जी, जैसे कि हमने ये देखा है कि गानों में बहुत से यानी कि पुरानी फिल्मों से लेकर आज तक दो ही लैंग्वेज, ख़ास तौर से उर्दू और हिंदी।
राइट।
तो क्या लगता है आपको कि उर्दू में जो गाने होते हैं, जो अल्फाज होते हैं, वहाँ कोई दिक्कत पैदा होती है?
नहीं, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है,
क्योंकि आपका तलफ़्फ़ुज़ मैंने देखा कि बहुत साफ़ है।
हाँ।
जैसे रोशनी है, है ना?
हाँ।
आपने रोशनी पढ़ा, कहीं कहीं है ना लोग है ना इसको उसका तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं
हाँ। नहीं करते,
जैसे खे है, खे नहीं निकाल पाते हैं, इस तरह के बहुत से।
नहीं।
लेकिन आपकी ज़बान बहुत साफ़ है, ये बहुत बड़ी बात है क्या, क्योंकि सिंगर के लिए ज़बान का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, क्योंकि इसकी वजह है कि मेरे जो फ्रेंड है एक, वो लिरिक्स राइटर है जगदीश सचदेव, और हमारा कम से कम पंद्रह बीस साल पुराना का नाता है। उनका ऑलरेडी एक मूवी गुंडा पिक्चर में उनका गाना आया था, तो हमारे तब से मुलाकात हो गई, हमारी बहुत अच्छी दोस्ती है। तो उनके सामने गा गा के मैं बहुत इम्प्रूव मैंने किया।
अच्छा।
और बहुत सालों से हम लोग स्टूडियो में जाके रिकॉर्ड करते थे, ये वो सब करते थे, तो उसकी वजह से मुझे वर्डिंग्स का प्रॉब्लम आज तक नहीं आया कभी।
क्या बात है, बहुत खूब। तो उसी सवाल को आगे बढ़ाते मैं ये कहूँगा कि ज़बानें तो सब खूबसूरत होती है, होती है, लेकिन फिर भी उर्दू जहाँ आती है तो क्या महसूस करते हैं आपकी, उसके उससे क्या फ़र्क पड़ता है गानों पे?
होती है राइट, उर्दू के जो अल्फाज होते हैं वो अल्फाज अगर हम बोलते हैं या गाते हैं तो एक सुकून महसूस होता है, बहुत अच्छा लगता है कि ये लफ्ज़ हमने अच्छे से निभाए करके। और ये लफ्ज़ बहुत कम लोग ऐसे हैं जो निभा पाते हैं। मैंने बहुत लोगों को देखा है गाते हुए ये, लेकिन वो लोग अच्छे से निभा नहीं पाते हैं। इसकी वजह है कि उनका वही सबसे प्रैक्टिस नहीं है।
अच्छा।
या उर्दू के तरफ उनका ये नहीं, मतलब झुकाव नहीं है।
झुकाव नहीं।
हाँ, तो मुझे यही कहना है कि अगर आपको अच्छे से अच्छा गाना गाना है तो आपको बेसिकली आपको शास्त्रीय संगीत तो सीखना ही है, लेकिन साथ में साथ में आपको उर्दू के अल्फाज है वो आपको बहुत अच्छे से उसको समझना होगा, अच्छे से अच्छे रियाज करना होगा और अच्छे से उसको गाना होगा।
समझना
अगर अच्छे से रियाज करोगे, अच्छे से गाओगे तो आपके जो गाने में मिठास आएगी आएगी वो बहुत अच्छी आएगी।
और ये मुझे सबको कहना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रियाज़ करिए। अच्छे सिंगर बनने की एक ही ये होता है कि शास्त्रीय संगीत में आप थोड़े थोड़े सीख लीजिए, यानी अलंकार वगैरह सीख लीजिए, थोड़ा रियाज़ करिए और जहाँ तक हो सके वहाँ तक प्रैक्टिस किया कीजिए। जितना रियाज़ ज़्यादा करेंगे उतना आपकी गायकी में निखार आते रहेगा।
निखार आएगा, चाहे वो शब्द उर्दू के हो या हिंदी के हो, सही अदा होना चाहिए।
कोई भी शब्द शब्द कोई भी हो, शब्द शब्द तो हर एक अच्छे होते हैं, लेकिन वो गाय गाने का जो मीनिंग होता है, यानी उसका तक प्रोनाउंसिएशन होता है, वो सब सही होना चाहिए, उसके अल्फाज सही होने चाहिए, तो फिर ऑटोमेटिकली आपको गाने में मज़ा आएगा।
हम्म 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 तलफ़्फ़ुज़, प्रोनाउंसिएशन। हम्म बिल्कुल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छी बात कही आपने। हिमांशु जी, एक सवाल और के पुरानी फिल्मों के जो गीत हुआ करते थे और आज नए नए ज़माने के जो गीत हैं, इसके लिरिक्स में और कंपोजिशन में या म्यूज़िक में क्या फ़र्क नज़र आता है आपको? जो
फ़र्क सिर्फ ये है कि पुराने गाने ज़्यादातर दिमाग में बैठ जाते हैं, यानी आप इजीली गा सकते हो।
हम्म अच्छा।
नए गानों को बहुत रट्टा मारना पड़ता है या बहुत याद करना पड़ता है, क्योंकि उसमें सब मिक्सअप रहता है, यानी आज थोड़ा इंग्लिश, थोड़ा रैप, थोड़ा इस प्रकार से हर एक कुछ मिक्स किया हुआ रहता है, वो हर एक को जम नहीं रहा है।
अच्छा। हम्म
और पहले के गाने कैसे होते थे कि उनका हर एक शब्द हमको पता है।
हम्म
अभी कोई गाना मैं जैसे गाता हूँ, हमें तुमसे प्यार कितने गाया, तो सबको पता है कि गाना क्या मैं गा रहा हूँ।
हम्म
आज के ज़माने का कोई गाना गाता तो मुझे नहीं पता कि मैं क्या गा रहा हूँ।
हम्म
मैं सिंपल बोल रहा हूँ, आज का ही गाना है, दिल दिया गल्ला करके गाना है, वो पूरा गाना बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छा गाया है अतीक असलम, लेकिन उसका मीनिंग अभी तक समझ में नहीं आया क्या है करके।
हम्म हम्म समझ नहीं आया क्या क्या कहना चाह रहे हैं?
फिर मेरे को कुछ को पूछना पड़ा भाई क्या है, तो बोला ये ऐसा है कि आप एक आपकी जो फ्रेंड है उसको बता रहे हो कि मैं तुझे कितना प्यार कर रहा हूँ, वो पूरा गाना है, उसके बारे में गाना है। तो मेरे को किसी को पूछना पड़ा।
अरे जिस तरह पहले है ना उम, प्यार के तरीके बदल बदल गए हैं, इसी तरह जो है गानों के बोल भी बदल गए हैं।
हाँ, बोल बदल गए हैं और ये सबको नहीं जम रहा है आज की तारीख में, है ना।
हम्म हम्म
बहुत कम लोग हैं जो ये डाइजेस्ट कर पा रहे हैं।
पहले प्यार में थोड़ा सा कल्चर, एक तहजीब भी हुआ करती थी, प्यार करते थे लोग, लेकिन एक थोड़ा सा आज तो ब्याह बेहयाई जिसको हम कहते हैं या नंगापन हो गया है, तो उसी तरह जो है गानों में भी खराबी आ गई है।
हाँ हाँ हाँ, खराबी आ गए तो। और वो मैं चाहता हूँ कि जो पहले के साफ सुथरे गाने थे वैसे ही गाने फिर से बने।
फिर से आना चाहिए।
हाँ, तो फिर से अगर वो दौर आ जाता है तो बहुत अच्छा हो जाएगा।
चलिए, अ, कोशिश जारी रखनी चाहिए सबको मिलके कि अच्छे गाने बने, जिसके बोल अच्छे हो और जिसकी म्यूज़िक अच्छी हो।
हाँ,
क्योंकि पहले जो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी या आर डी बर्मन जी, उसके बाद में नौशाद साहब, समझे कि इन लोगों ने जो गाने दिए हैं वो आज हमें हम सोच नहीं सकते उसके बारे में क्या कि उसमें कला भी होती थी और उसमें राग और अ, जो जिस तरह मैं तो ज़्यादा जानता नहीं म्यूज़िक के बारे में, लेकिन जो रागों का इस्तेमाल हुआ करता था वो आज का आज होता है वो।
कल नहीं गाने नहीं सुना। सही बात है, आपने सही कहा। हम्म हम्म, आज सब सब वेस्टर्नाइज हो गया है ज़्यादा करके, यानी आप इंग्लिश और वो सब मिक्स कर दिया है सब लोगों ने, तो आधे गाने तो किसी को समझ में बोल ही नहीं समझ में आ रहे कि वो क्या गा रहा है, वही नहीं समझ में आ रहा है।
हम्म हम्म तो हमारा हिंदुस्तानी जो संगीत है वो पीछे रह गया।
पीछे रह गया, सब वेस्टर्नाइज हो गया है। और वेस्टर्न में वहाँ जाओगे तो लोग हमारा कल्चर अपना रहे हैं।
तो ये तो बड़े अफसोस की बात है।
अफसोस की बात है, अफसोस की बात।
तो हमारे देश के संगीत को किस तरह से आगे बढ़ाया जा सकता है?
फिर से हमको वही कल्चर अपनाना होगा, वही पुराना दौर लाना होगा जो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी, कल्याण जाने जी, आर डी बर्मन के समय में होता, नौशाद के समय, शंकर जयकिशन के समय में होता था, या फिर आप कह सकते हो मदन मोहन के समय में।
हम्म। जी। हम्म। सही।
वहाँ वो वहाँ के जो गाने थे पहले के, वो गाने अभी भी हमें बहुत अच्छे लगते हैं, सुनने को भी अच्छे लगते हैं, सुनाने को भी अच्छे लगते हैं।
हम्म। बिल्कुल सही कहा आपने। पुराने सिंगरों में आपको कौन ज़्यादा पसंद है? जैसे किशोर कुमार के आप फैन हैं, उनके अलावा बहुत सारे मुकेश जी हैं और बहुत सारे सिंगर ऐसे, इनके बाद में आप किसको ज़्यादा पसंद करते हैं?
हम्म। बहुत सर। मोहम्मद रफ़ी जी का, मोहम्मद रफ़ी साहब, मोहम्मद रफ़ी साहब के सभी प्रकार के गाने हैं, सैड है, रोमांटिक है, फास्ट है, सब प्रकार के वो गाने गाते थे।
मोहम्मद रफ़ी साहब। जी।
इवन का क्लासिकल सॉन्ग भी बहुत सारे गाए हैं। मेरा उनका वो फेवरेट सॉन्ग है दुनिया के रखवाले गाने, जो मैंने मेरे शो में भी रखा था।
जी। हम्म।
बहुत टफ सॉन्ग था वो, गाना गाते गाते उनको खून निकल गया था रफ़ी साहब को।
ओ अच्छा।
वो गाना एक बहुत बढ़िया गाना था, दुनिया के रखवाले।
अच्छा।
तो रफ़ी साहब एवरग्रीन सिंगर है, कोई नो डाउट।
आज के सिंगरों में?
आज के सिंगर मुझे इतने पसंद नहीं है, फिर भी अगर आप पूछेंगे तो राहत फ़तेह अली खान अभी के इसमें, क्योंकि उसका जो रेंज है राहत फ़तेह अली खान का, वो रेंज अभी फ़िलहाल।
अच्छा। हम्म।
और हमारे अगर या हमारे हिंदुस्तान के सिंगर में कहूँगा तो सुखविंदर पाजी, उनकी भी रेंज बहुत है।
अच्छा। सुखविंदर पाजी है ना।
हाँ, उनकी रेंज अच्छी है, और यहाँ पे राहत फ़तेह अली खान की रेंज अच्छी है। बाकी अरिजीत सिंह वो सब है, लेकिन इनकी जो रेंज है वो रेंज अभी फ़िलहाल किसकी नहीं है।
डॉक्टर हिमांशु जी, एक सवाल मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे कि कुछ संस्थाएं जो है या कुछ सोशल जो काम होते हैं ना, तो उसमें भी आप लोग कुछ मदद करते हैं, कुछ करते हैं इस तरह के काम?
करते हैं ना, बीच में हम लोगों ने डायलिसिस पेशेंट के लिए हम लोगों ने किया था, जो एक संस्था है यहाँ से आ, होली फैमिली, होली क्रॉस करके है, वो भाईंदर में एक संस्था है, उनके साथ मैंने डायलिसिस पेशेंट के लिए कैंप किया था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आ, बाद में हम लोगों ने जनरल चेकअप कैंप रखा था नेक्स्ट संडे को, मतलब एक संडे को हम लोगों ने प्रोग्राम किया hits of Kishore Kumar, Rajesh Khanna, Amitabh के गाने का।
hmm.
उसके वेरी नेक्स्ट संडे को हम लोगों ने कैंप रखा, जिसमें कम से कम पाँच छः लोगों ने एंजियोग्राफी छः हज़ार रुपये में किया, सिर्फ सिक्स थाउजेंड में किया।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, और बहुत सारे कम से कम डेढ़ सौ दो सौ लोगों ने हिस्सा लिया था, और उनका हम लोग ने चेकअप फ्री किया।
अच्छा। अच्छा। कैंसर वगैरह, कैंसर वगैरह पे भी कुछ?
और ई सी जी में कैंसर पे हम लोग अभी एक एन जी ओ के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ, नेवर गिव अप फाउंडेशन करके, तो उनके साथ में अभी हम लोग शो करने वाले हैं।
जी।
तो मेरा अभी पहला शो उनके साथ में अप्रैल महीने में होने जा रहा है, तो हिट्स ऑफ किशोर कुमार और कुमार शानू करने जा रहा हूँ।
अच्छा।
तो उसमें भी हम लोग कैंसर के जो पेशेंट्स होते हैं और बाहर से लोग जो आते हैं, तो टाटा में आते हैं, तो उनको रहने के लिए सुविधा नहीं होती है, तो हम लोग उनके लिए कुछ रूम्स बनाना चाहते हैं ताकि वो वहाँ पे रहे और उनको कम खर्चे में उनका काम हो जाए।
हम्म। अच्छा।
तो इस तरह से हमको करना है, उनके लिए रूम बनाना है।
अच्छा। ये बहुत बड़ी सहूलत होगी क्योंकि बाहर से बहुत सारे पूरे हिंदुस्तान से या टाटा में लोग आते हैं।
सब जगह से आते हैं, बाहर से बहुत लोग आते हैं, उनको रहने को नहीं मिलता है, और कभी कभी एक एक डेढ़ डेढ़ महीना ट्रीटमेंट चालू रखना पड़ता है, तो फिर पेशेंट आना जाना बहुत पॉसिबल नहीं होता।
अच्छा।
अगर उधर ही रहने की सुविधा कम खर्चे में मिल जाए तो उनके लिए अच्छा है। तो ये चीज़ के लिए हम कुछ करना चाहते हैं। मैं नेवर गिव अप फाउंडेशन के साथ मैं करना चाहता हूँ।
शो में आप लोग ऐसा जब आप शो करने करते हैं जब, और जो डोनर्स जो होते हैं या दर्शक जो टिकट लेते हैं, तो बड़ा एक टेंशन रहता होगा ना कि शो हाउसफुल होता है नहीं होता है, क्या होता है, कैसे होता है। ये एज ए ऑर्गेनाइजर क्या लगता है आप लोगों को, मतलब कि शोज फुल होते हैं सब ये?
मोस्टली तो मेरे शो फुल इसलिए होने का कारण यही है कि हम लोग पहले ग्रुप ही ढूंढ लेते हैं। अगर समझो मेरा हॉल है, अभी ये सात सौ का हॉल है, तो इसमें हमने ऑलरेडी दो ग्रुप ढूंढ लिए, तो वो लोग ने साढ़े पाँच सौ छः सौ टिकट मेरे ले लिए।
अच्छा।
तो ऑलमोस्ट मेरा फुल है।
अभी करीब में कौन सा शो होने जा रहा है आपका?
मेरा एक शो होने जा रहा है जो जवेर हॉल में है, जो सुनहरे नग में romantic duet Valentine day special है।
अच्छा।
तो ये स्पेशल का भी आप लोग ही करने वाले हो।
दर्शकों को बताइए जरा जो आपका शो।
ये हमारा एक शो है जो रोमांटिक ड्यूएट का शो है एंड वैलेंटाइन स्पेशल है, जो ऑलरेडी मेरा शो फुल है, यानी ऑलरेडी सब टिकट सोल्ड आउट है। अभी थोड़े बहुत टिकट बचे हो गए बस। ये चार्ट है टिकट का।
अच्छा।
और जो हमारे पूरे ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुका है, यानी ऑलरेडी सब बिक चुके हैं। और ये शो हम बहुत बड़े पैमाने पे करने जा रहे हैं। और ये जवेरबेन हॉल है जो सिक्स सेवेंटी फाइव कैपेसिटी का हॉल है, उसमें मेरा five forty tickets already sold out हो चुका है।
मार्क किया हुआ है,
हाँ, ये सब सारे जा चुके हैं, या पैक हो गया, अभी पीछे के दो तीन रो बचा हुआ है बस।
हो गया, अच्छा,
हाँ, तो इस तरह से मेरे शो होते हैं। हम लोग पहले ग्रुप ढूंढ लेते हैं ताकि वो पहले हो जाए तो फिर हमारे शो हाउसफुल हो जाते हैं।
अच्छा।
और हम लोग ऐसे मतलब टिकट बुक माई शो ये सब वो बाद में देखते हैं, अगर ऐसे ही हो जाता है तो फिर।
हिमांशु जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। आप स्टूडियो में aamna samna स्टूडियो में आए और आपसे अच्छा लगा बात करके, दर्शकों को भी अच्छा लगेगा और हमें उम्मीद है कि दर्शक भी आपका प्रोग्राम देखने आएंगे, ऐसी उम्मीद है।
Thank you sir, thank you, thank you, thank you.